अक्सर लोग पिरेट के समय में कुछ गलतिया करते हैं जो गलतिया को दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे यहाँ पांच गलतिया को जानने के बाद इस वीडियो के लाश्ट में पिरेट से होने वाले सभी समस्याएं अधिक दर्दा करना, समय में पिरेट नाना, दोस्तो आधी सभी समस्याओं का उपचार आयरवेदिक सीरफ के माध्धम से जानेंगे जो इस वीडियो के लाश्टे में डिसकास करने वाले हैं सबसे पहले जानते हैं दोस्तो पिरेट के दोरान क्या ऐसे पांच गलती हम करते हैं सबसे पहले है पैट को ना बदलना समय समय पर पैट बदलना काफी बहुत ही जरूरी है ताकि इन्फेक्शन ना हो सके अधिकतर ज्यादा बहुकी दिनों में हर बार 4-8 घंटे के अंदर में पैट को जरूर बदले और उनके सफाई नियमित रुप से समय पर ध्यान से करना ही चाहिए काफी अगर आपको लगता है कि पिरेड या महवारी के दवरान काफी का इस्तमाल करना अच्छा होता है तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि इसके दवरान काफी का सेवन सरीर को डिहाइडरेट करता है जो आपके लिए काफी नुकसान दयक सावित हो सकता है दर्द निवारक गोलिया या दवाएं महवारी या पिरेट के दवरान महवारी में पेट, कमर या हाथ पैर में दर्द होना बेहत ही समान्य बात है दोस्तो लेकिन अगर आप हर बार इस दर्द से बचने के लिए अगर आप किसी मेडिकल इस्टोर या एलोपेथिक दवाई का आप इस्तमाल करते हैं तो दोस्तो या बहत काफी नुकसान दैक सावित हो सकते हैं या इनके और कई साइट इफेक्ट भी हो सकते हैं इसलिए इनसे आपको बचना चाहिए आप इससे बचने के लिए किसी खुसबू या फर्फ्यूम या सेंड का उपयोग न करें उचित रुप से निंद न लेना अक्सर पिरेट के दवरान दर्द और चुचुड़पन होना सुभाविक हैं जिससे बचने के लिए सरीर को अराम और निंद की जुरूरत काफी होती है दोस्तो ऐसे में परियाप्त निंद न लेना सुवास्थाय और सुभाव दोनों को लिए काफी हानिकरक हो सकते हैं यह रहार लगभग 4-5 गलतिया जिसको हमको ध्यान में रखना ही है आप बात करेंगे पिरेड से संबंधित या बच्चे दानी से संबंधित अगर किसी भी प्रकार से समस्य हो तो दोस्तो आप इसके उप्योग या इसके निवारन के लिए एक सांदार आयरवेदिक टोनिक गैनोडोक रसका आप इस्तमाल करके आप चाहे बच्चे दानी में गाठ हो चाहे बच्चे दानी में छाला हो पिरेड समय में आना या ना आना सफेद पानी का आना कमर दर्द होना किसी भी प्रकार के महिला की साररी कमजोरी आदी सभी समस्याओं में या सिरफ काफी सांदार काम करती है दोस्तों इनका इस्तमाल खाना खाने के एक घंटे बाद सुबा साम इस्तमाल करना है और इसका इस्तमाल करते समय आपको निम्बू अचार, अधिक मिर्चा, तीखा दोस्तों आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है और पानी का सेवन आपको अधिक मातरे में करना है अधिक जानकरी के लिए आप इस दिये गए नंबर पर संपर कर सकते हैं और आपकी अच्छी सिहत की कामना करते हुए आज की वीडियो बस यह समाप्त करते हैं मिलते हैं किसी इंट्रेस्टिंग ऐसे ही वीडियो के साथ तब तक के लिए टाटा बाई बाई नमस्कार